जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं स्वस्थ होंगे दोस्तों। तो आज हमारे पास दोस्तों ये नेक्स्ट कंपनी का induction आया है, जो कि कुछ देर चलता है उसके बाद बंद हो जाती है। तो इसमें क्या है दोस्तों, इसमें फ़ैन की प्रॉब्लम है। फ़ैन कभी-कभी चलती है तो आवाज़ करती है और कभी-कभी नहीं चलती है। नहीं चलती है तो induction हमारी कुछ देर चलने के बाद बंद हो जाती है। तो चलिए फ़ैन कैसे चेंज करते हैं ये हम इस video में देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें घरघराहट की आवाज़ आ रही है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम induction को खोल लेंगे दोस्तों, ओपन कर लेते हैं और उसके बाद हम फ़ैन को चेंज करेंगे। फ़ैन दोस्तों हमें मार्केट में अस्सी रुपये की या एक सौ रुपये की मिल जाएगी। तो आसानी से आप फ़ैन घर पे भी चेंज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये induction हमारी ओपन हो चुकी है। तो सबसे पहले हम पैनल के इस तार को निकाल लेंगे दोस्तों। हमने पैनल के तार को निकाल लिया है। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें ये फ़ैन हमारी थोड़ी जाम है, ये पेचकस से ऐसे चलाने से भी नहीं चल रही है। फ़ैन हमारी जाम है, इसलिए हमें फ़ैन चेंज कर देना है, ये repair नहीं होगी दोस्तों। तो चलिए हम फ़ैन के भी इस तार को निकाल लेते हैं। फ़ैन हमारी दोस्तों 18 वोल्ट की है, ये किसी किसी में 12 वोल्ट की है। तो आप देख लीजिएगा कि induction में फ़ैन किस कितने वोल्टेज की है। ये दोस्तों हमारी 18 वोल्टेज की है। तो हम इस फ़ैन को निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों ये फ़ैन हमारी जाम है। तो चलिए हम फ़ैन को निकाल लेते हैं और हम सबसे पहले इसी फ़ैन को हम लगाएंगे दोस्तों। तो इसके लिए सबसे पहले हमें induction को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। असल में दोस्तों ये फ़ैन हव-, हवा को खींचता है, धूल कण को की वजह से ये induction पूरी तरह से डस्ट हो जाती है, तो इसलिए हमें ब्रश से साफ़ कर लेनी है।
फ़ैन जब हवा देती है दोस्तों तो ये इसी डस्ट की वजह से ये फ़ैन जाम हो जाती है, इसलिए induction के में जितने भी डस्ट हो उसे हमें निकाल लेना है। अब चलिए हम फ़ैन को लगा चुके हैं, अब हम इसे कस लेते हैं। फ़ैन के वायर को इस तरह हमें कॉयल के या उसके बगल में कोई खूंटी है उसमें घुमा लेंगे, जिससे हमें वायर हमारी सेपरेट रहे दोस्तों। तो चलिए हम फ़ैन को भी अब कस लेते हैं। फ़ैन को अच्छी तरह से हम टाइट कर लेंगे दोस्तों, ये लूज वूज ना हो। तो चलिए हमने फ़ैन को भी टाइट कर लिया है। कभी-कभी दोस्तों ये फ़ैन की जो जैक है ये माइनस और प्लस उल्टी हो सकती है, तो इसलिए हम इसे ओपन में ही चेक कर लेंगे। अगर हमारी फ़ैन नहीं चलेगी तो ये जैक पिन उल्टी हो सकती है, तो उसे हम चेंज पलट कर लगा भी सकते हैं। तो चलिए हमने इस पैनल के तार को लगा लिया है। अब हम induction वायर को लगाकर चेक कर लेते हैं। तो चलिए हम लगा लेते हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं फ़ैन हमारी चल के बंद हो गई, यानी कि जैक पिन भी सही लगी हुई है। तो देख सकते हैं फ़ैन हमारी चल रही है और घरघराहट की आवाज़ भी नहीं आ रही है। तो ये हमारी फ़ैन लग के ओके हो चुकी है दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल भी सब्सक्राइब करें। आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं दोस्तों, वीडियो पूरा देखें, अन्यथा आपको नहीं समझ में आएगी। स्किप करके देखेंगे दोस्तों तो वीडियो नहीं समझ में आएगी। अगर किसी और चीज़ पे आप वीडियो चाहते हैं दोस्तों तो कमेंट करें, उस पे हम वीडियो बनाने की छोटी कोशिश करेंगे दोस्तों। तो चलिए अब हम इसको कस देते हैं। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब।